बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन के साथ बेटा, और यही क्वेश्चन से हम आपका जो 15 और 16 मई का जो current affairs है वो हम पूरा कवर करेंगे। सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ और सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हो सकते हैं वो हमने इस वीडियो में कवर किए हैं। तो बेटा यहाँ पे देखो पहला क्वेश्चन हम देखते हैं। बोला गया कि इंडिया और चाइना का जो ट्रेड है, है ना, वो फाइनेंशियल ईयर 2024 में जो है वो आपका बायलेटरल ट्रेड में इंडिया का जो चाइना के साथ है वो आपका मैक्सिमम हो गया है। चाइना फर्स्ट नंबर पे आ गया है बायलेटरल ट्रेड में। आपसे सिर्फ ये पूछा है कि चाइना ने किस कंट्री को रिप्लेस किया है, मतलब फाइनेंशियल ईयर 2023 में इंडिया और कौन से कंट्री का बायलेटरल ट्रेड सबसे ज्यादा था जिसकी जगह पर भी चाइना आ गया है। तो बेटा यहाँ पे याद रखना कि आपका बायलेटरल ट्रेड की अगर मैं बात करूं तो पहले जो आपका 2024 में जो बायलेटरल ट्रेड था वो बायलेटरल ट्रेड आपका इंडिया और यूएसए का जो था वो सबसे ज्यादा था, है ना। तो इसका आंसर क्या होगा, बी ऑप्शन। अब देखो यहाँ पे कुछ डाटा है, ये देखना इंडिया का चाइना के साथ जो बायलेटरल ट्रेड है 2024 में वो कितना हो गया है आपका डॉलर्स में, क्या ना, कितने डॉलर्स आपका 118.4 बिलियन डॉलर्स। बेटा ये टोटल ट्रेड है, है ना, तो इसमें एक्सपोर्ट और इंपोर्ट मिलाकर ये ट्रेड है। अगर बात करी जाए आपका 2022 2023 वाले ईयर की, तो इंडिया का जो बायलेटरल ट्रेड सबसे ज्यादा था वो कौन से कंट्री के साथ था, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, यानी कि यूएसए के साथ हमारा ट्रेड जो था वो सबसे ज्यादा था। और 2024 में ये किसके साथ है आपका, ये है चाइना के साथ। अब बेटा देखो यहाँ पे जो एक इंपॉर्टेंट डाटा है वो डाटा क्या है, फाइनेंशियल ईयर फाइनेंशियल ईयर 2019 से लेके फाइनेंशियल ईयर 2024 के बीच में इंडिया और चाइना का जो एक्सपोर्ट है, मतलब इंडिया जो एक्सपोर्ट करता है ना चाइना को जितना भी मटेरियल, वो आपका 0.6% रिड्यूस हुआ है। मतलब उसमें इंडिया जो एक्सपोर्ट करेगा चाइना को वो डिक्लाइन हो गया है, और इंडिया जो चाइना के साथ इंपोर्ट कर रहा है, है ना, वो इंपोर्ट जो है वो 44.7% जो है वो बेटा वो इंक्रीज कर गया है, सर्ज कर गया है। तो मतलब हम लोग बहुत ज़्यादा गुड्स जो है वो चाइना से आपका इंपोर्ट कर रहे हैं। हमारे लिए एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ है क्योंकि हमारी जो इकोनॉमी है वो चाइना पे काफ़ी ज़्यादा डिपेंड हो जाएगी, क्योंकि हम चाइना से बहुत सारी चीज़ें आपका जो है वो इम्पोर्ट कर रहे हैं। दूसरी चीज़ क्या है कि चाइना एक तरीके से इंडिया को as a dumping ground use कर रहा है कि चाइना अपने बहुत सारे जो गुड्स हैं वो इंडिया में डंप कर रहा है, इस वजह से इंडिया का जो इम्पोर्ट है चाइना से वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। और देखो यहाँ पे इंडिया के जो 43.9% जितने भी इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर्स के जो गुड्स हैं वो कहाँ से इंपोर्ट होते हैं, चाइना से इंपोर्ट होते हैं। तो आप समझ सकते हो कि हमारी जो मोबाइल इंडस्ट्री है, हमारी जो आपकी ये जितनी भी आपके इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स की इंडस्ट्री है वो मेजरली किस पे डिपेंड है बेटा, वो मेजरली डिपेंड हो गई चाइनीज कंपनीज पे, चाइना के मार्केट पे, ठीक है। तो आप ये चीज़ें समझ रहे हो कि हमारी चाइना पे डिपेंडेंसी कितनी ज़्यादा है। इंडिया की जो फार्मास्यूटिकल कंपनी जो वर्ल्ड में आपका नंबर वन आती हैं, इंडिया में सबसे ज़्यादा फार्मास्यूटिकल्स आपके बनते हैं, बट उसके लिए भी रॉ मटेरियल के हम लिए जो हम डिपेंड हैं बेटा वो डिपेंड करते हैं आपका चाइना पे। तो ये चीज़ भी हमारे लिए एक प्रॉब्लमेटिक है कि हम चाइना पे बहुत सारी चीज़ों के लिए डिपेंड हैं और जितनी हमारी डिपेंडेंसी चाइना पर बढ़ेगी उतना ही हमारे इंडस्ट्रीज जो है उन्हें नुकसान हो सकता है। चाइना उतना ही हमें कंट्रोल करने की, हमारी इकोनॉमी को कंट्रोल करने की कोशिश कर सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे बोल रहा है कि आपका पेंच टाइगर रिजर्व है ना, पेंच टाइगर रिजर्व जो है वो बेटा कहाँ पर है, है ना। तो बेटा यहाँ पे पेंच टाइगर रिजर्व जो है वो है आपका महाराष्ट्र वाले रीजन में, है ना। महाराष्ट्र में आपका सिचुएटेड है पेंच टाइगर रिजर्व। बेटा ये पेंच टाइगर रिजर्व आपका करंट में या न्यूज में क्यों आया था कि आपका जो एक लेपर्ड कैट करके है वो पहली बार महाराष्ट्र के पेंच टाइगर रिजर्व में देखी गई है। जनरली जो लेपर्ड कैट है वो आपका मध्य प्रदेश या आसपास वाले रीजन्स में मिलती है, लेकिन ये महाराष्ट्र में पहली बार दिखी है। और कहाँ दिखी है ये आपका पेंच टाइगर रिजर्व में, इस वजह से बेटा ये आपका न्यूज में आया था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका Nancy Grace Roman space telescope, है ना। अब बोल रहे हैं कि नैन्सी ग्रेस रोम इसको टेलीस्कोप जो है स्पेस टेलीस्कोप वो आपके कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने बिल्ड किया है? क्या ये इसरो ने बिल्ड किया है, या आपका इटली का जो ऑर्गेनाइजेशन है आपका स्पेस का उसने बिल्ड किया है, या रशिया का जो ऑर्गेनाइजेशन है ना रॉसकॉमोस, रॉसकॉस्मोस उसने बिल्ड किया है, या नासा ने बिल्ड किया है? तो बेटा ये जो आपका नैन्सी ग्रेस टेलीस्कोप है ये आपका बिल्ड किया है नासा ने, है ना। किसने बिल्ड किया है बेटा? ये नासा ने बिल्ड किया है ना। नासा का फुल फॉर्म क्या है? National Aeronautics and Space Administration. तो ये बिल्ड किसने किया आपका? नासा ने बिल्ड किया है। और देखो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, बहुत अच्छा है। ये देखो आपका focus on dark energy, dark matter और एक्सोप्लैनेट। एक्सोप्लैनेट क्या है? वो प्लैनेट जो हमारे सोलर सिस्टम से बाहर हैं। तो नासा अब आप कहाँ रिसर्च करना चाह रहा है? हमारे सोलर सिस्टम से बाहर की जो फिजिक्स है, हमारे सोलर सिस्टम से जो बाहर की चीज़ें हैं उन पर रिसर्च करने की कोशिश कर रहा है। एस्ट्रोफिजिक्स, प्लेनेटरी साइंस, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको बहुत सारी चीज़ें मालूम पड़ेंगी। तो ये नासा का एक बहुत इंपॉर्टेंट टेलीस्कोप है जो आपके आगे सोलर सिस्टम के बारे में बहुत सारे न्यू फैक्ट्स जो हैं वो आपके इवॉल्व करने में, डिस्कवर करने में हमें हेल्प करेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे वो बोल रहा है recently seen in the news kneeling index is related to. बेटा अब आपसे ये पूछ रहा है कि जो इंडेक्स आपको दे रखा है ना ये किस चीज से रिलेटेड है। ठीक है, क्या ये अनएम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड है, क्या ये फ्रीडम ऑफ डेमोक्रेसी से रिलेटेड है, क्या ये फ्रीडम ऑफ प्रेस से रिलेटेड है, या फिर एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड से रिलेटेड है। तो बेटा यहाँ पे याद रखना ये जो इंडेक्स है वो आपका रिलेटेड है आपका एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड से रिलेटेड है ना। अब देखो यहाँ पे ये जो आपका यूएसए है, यूएसए में जो हवाई आइलैंड है, है ना, यूएसए में आपका जो हवाई आइलैंड है, हवाई आइलैंड पे सिचुएटेड है आपका मौना लोआ, मौना लोआ जो है, मौना लोआ के पास जो आपके वर्ल्ड का हाईएस्ट या लार्जेस्ट एक्टिव वॉल्केनो है, उसके पास यहाँ पे एक ऑब्जर्वेटरी सिचुएटेड है, है ना। माउना लोआ ऑब्जर्वेटरी जो है वो सिचुएटेड है कहाँ पे? वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट एक्टिव वॉल्केनो है, कौन से आइलैंड पे है आपका? हवाई आइलैंड। तो बेटा ये एक इन्फॉर्मेशन भी हम याद रखेंगे, वर्ल्ड का जो आपका लार्जेस्ट एक्टिव वॉल्केनो है वो कहाँ पर है, कौन से कंट्री में आता है, कौन से आइलैंड पे है। वहीं पर ये लेबोरेटरी जो है ऑब्जर्वेटरी वो सिचुएटेड है। और ये ऑब्जर्वेटरी आपका किस चीज़ पर रिसर्च करती है? ये ऐसे एलिमेंट्स पर रिसर्च करती है जो एटमॉस्फेयर में होते हैं, जिनकी वजह से आपके क्लाइमेट चेंज जो है वो होता है। तो कौन-कौन से ऐसे केमिकल्स हैं, कौन-कौन से ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनकी वजह से आपका क्लाइमेट चेंज होता है, उन पर ये रिसर्च करती है। तो यहाँ पे आपका ये किस, इसने किस पर रिसर्च किया है, ये आपका ये या फिर ये जो कर्व है वो किससे रिलेटेड है आपका एटमॉस्फेयर में जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड का कंटेंट है। अच्छा, ये जो आपका इंडेक्स है इसका नाम किस पर रखा गया? डॉक्टर चार्ल्स डेविड के नाम पे, है ना। तो डॉक्टर चार्ल्स डेविड के नाम पे इस इंडेक्स का नाम जो है वो आपका रखा गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है कि आपका नॉर्दर्न लाइट्स अरोरा जो होते हैं, है ना, वो आपके एटमॉस्फेयर के कौन से लेयर में दिखते हैं। बेटा रिसेंटली क्या हुआ है कि जितने भी अरोराज होते हैं ना वो पोल्स की तरफ देखते हैं, या तो नॉर्थ पोल की तरफ दिखेगा तो अरोरा बोरियलिस हो जाएगा, या साउथ पोल की तरफ दिखेगा तो अरोरा ऑस्ट्रेलिस हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो आपके अरोरा लाइट्स है ना, ये हमें लद्दाख की तरफ दिखे हैं। लद्दाख की तरफ हमें ये पिंक कलर के कुछ लाइट्स दिखे थे, तो उसकी वजह से ये आपका न्यूज़ में आया था, ठीक है। हमेशा याद रखना ये जो आपके लाइट्स होते हैं वो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से होते हैं। अब मैग्नेटिक फील्ड किसी ना किसी के साथ तो रिएक्ट करेगा, है ना, किसी के टच में आएगा, और ये टच में किसके आएगा? आयंस के टच में आएगा, है ना। जब फ्री रेडिकल्स के या आयंस के टच में आएगा तब ये आपका लाइट प्रोड्यूस करेगा। तो यहाँ पे ये जो अरोराज दिखेंगे ये कौन सी लेयर में दिखेंगे बेटा? ये आयनोस्फीयर में दिखेंगे, है ना। थर्मोस्फीयर का पार्ट है आयनोस्फीयर, जो आपके एटमॉस्फेयर की फोर्थ लेयर है। ट्रोपोस्फियर पहली लेयर है, ट्रोपोस्फियर पहली लेयर है। दूसरी लेयर क्या है? स्ट्रेटोस्फियर, है ना, जिसमें ओजोन लेयर आपको दिखती है। तीसरी लेयर क्या है? मीजोस्फीयर, है ना, जिसमें जो आपको मेटियोर और मेटेोराइट से बचाती है। और चौथी लेयर क्या है आपका? थर्मोस्फीयर या आयनोस्फीयर। तो ये जो आपको अरोराज दिखे हैं वो कहाँ दिखे हैं आपको? आयनोस्फीयर में दिखेंगे, ठीक है। चलो अब यहाँ पे देखो ये क्यों दिखे हैं। हानले विलेज है, कहाँ पे है? लद्दाख में, वहां पे अभी आपके एलिमिनेशन दिखा था, है ना। नॉर्दर्न पोल पे अगर हम देखेंगे या नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में देखेंगे तो हम उसे क्या बोलेंगे? अरोरा बोरियलिस। और अगर सदर्न पोल पे देखेंगे तो हम उसे क्या बोलेंगे? अरोरा ऑस्ट्रेलिस। क्यों कॉज होते हैं? Interaction of solar winds, solar winds का इंटरेक्शन होता है ऑक्सीजन या नाइट्रोजन गैस जो होती है एटमॉस्फेयर में उसके साथ, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, अब बोल रहा है recently which country become the first in the Asia to build fourth generation synchrotron. Synchrotron जो है, जो आपका ब्राइटेस्ट एक्सरे है, है ना, इससे ज़्यादा ब्राइट एक्सरे नहीं है, वो एक्सरे आपका रिसेंटली किस एशियन कंट्री ने बनाया है, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे ऐसे जितनी भी रिसर्च चल रहे हैं ना बेटा, ये आपका चाइना कर रहा है, है ना। चाइना ने फोर्थ जनरेशन जो सिंक्रोट्रॉन है वो बनाया है, मतलब आपका ब्राइटेस्ट एक्सरे है, और इससे चाइना आपके प्लैनेट्स के बारे में रिसर्च करेगा और भी बहुत सारी चीज़ें इससे चाइना जो है वो रिसर्च करने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका, चाइना होगा। चलो इसके बारे में कुछ पॉइंट्स देखते हैं। पहली चीज़ तो क्या है, ये आपका ब्राइटर, कितना ब्राइटर है ये आपका, more than a million times brighter than the sun. आप समझ सकते हो सन से भी मिलियन टाइम्स ज़्यादा ब्राइटर ये एक्सरे होगा, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड का यूज़ किया है यहाँ पे, मैग्नेटिक सर्किट का यूज़ किया है, जिसकी मदद से यहाँ पे बहुत तेज़ या बहुत ब्राइट ये आपका जो है एक्सरेज वो जनरेट किए हैं, या सिंक्रोट्रॉन जो है वो आपका जनरेट किया है चाइना ने। इंडिया में जो सिंक्रोट्रॉन है वो कौन सा है, इंडस वन, है ना। इंडिया में जो सिंक्रोट्रॉन है वो क्या है आपका, इंडस वन है। या इंडिया जो है वो एसोसिएट है किसके साथ आपका, यूरोपियन सिंक्रोट्रॉन रेडिएशन फैसिलिटी, है ना, जो कहाँ पर बेस्ड है आपका, जो फ्रांस बेस्ड है। तो इसके साथ भी इंडिया का आपका टाई अप है, कोलैबोरेशन है, या इंडिया जो है वो इससे भी एसोसिएटेड है, ठीक है। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं हम आपका। यहाँ पे बोल रहे हैं आपका बेटा first human recipient of genetically modified pig kidney. अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, इंडिया में, इंडिया में या वर्ल्ड में क्या हो रहा है, बहुत सारे आपके हेल्थ इश्यूज हो रहे हैं। अब हेल्थ इश्यूज जब होते हैं तो कई बार आपको ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो आपको ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन की जो ज़रूरत पड़ रही है, जहाँ पे ह्यूमंस के ऑर्गन्स जो है वो कम पड़ जा रहे हैं, इतने सारे हम पे डोनर नहीं हैं जितने सारे लोगों को आपके ह्यूमन ऑर्गन की ज़रूरत है। तो यहाँ पे रिसर्चर्स ने क्या किया, उन्होंने कुछ एनिमल्स पे रिसर्च किया और उस रिसर्च में उन्होंने देखा कि आपका पिग का जो किडनी है, पिग के जो कुछ और ऑर्गन हैं वो ह्यूमन कॉन्फ़िगरेशंस या ह्यूमन ऑर्गन्स के आसपास उनके कॉन्फ़िगरेशंस हैं। तो यहाँ पे उन्होंने जेनेटिकली मॉडिफाई किया पिग के ऑर्गन्स को, पिग को जेनेटिकली मॉडिफाई किया, उसके ऑर्गन्स को ह्यूमंस में ट्रांसप्लांट करना शुरू किया। तो वो आपसे सिर्फ इतना पूछ रहा है, पहला कौन पर्सन है जिसमें ये ट्रांसप्लांटेशन किया गया था? बेटे ये ट्रांसप्लांटेशन आपका दो महीने पहले हुआ था और यहाँ पे जो आपके रिचर्ड हैं, है ना, रिचर्ड रिकी स्लेमैन करके जो है, उन्होंने ये ट्रांसप्लांट किया करवाया था किडनी। ऑलमोस्ट आपके वो टू मंथ्स तक वो सर्वाइव किए, उसके बाद उनकी बॉडी उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पाई और रिसेंटली वो जो है वो आपके एक्सपायर हो गए, उनकी डेथ हो गई, इस वजह से आपका न्यूज़ पे था। तो यहाँ पे याद रखेंगे फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने ये रिसीव किया था, है ना, क्या मॉडिफाई, मॉडिफाइड जेनेटिकली मॉडिफाइड पिग का जो किडनी जिनमें ट्रांसप्लांट किया गया था वो क्या थे आपके रिचर्ड, है ना, रिक या स्लेमैन करके, ठीक है। तो ये चीज़ हम यहाँ पे याद रखेंगे।
अगला बेटा बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वो आपसे बोला है recently which country has lost all its glacier. बहुत इंपॉर्टेंट इशू है बेटा। हम लोग कई बार से आपका जो आपके कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हो रहा है, एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन से रिलेटेड जो आपकी चीज़ें चल रही हैं, ग्लोबल वार्मिंग से जो रिलेटेड चीज़ें चल रही हैं, बार बार ऐसा बोला जा रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग या आपका जितना बढ़ेगा, अर्थ का टेम्परेचर जितना बढ़ेगा, धीमे धीमे ग्लेशियर जो है वो ख़त्म होते जाएंगे, फ्रेश वाटर के जो सोर्सेज हैं वो ख़त्म होते जाएंगे और हमारे पास आपका नियर फ्यूचर जो है एनवायरमेंटल इश्यूज आएंगे क्योंकि टेम्परेचर बढ़ेगा, ग्लेशियर्स आपके मेल्ट हो जाएंगे, तो क्या होगा, आपके जो वाटर के इश्यूज हैं वो भी आपके आने लगेंगे, है ना। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा कंट्री है जिसमें सारे ग्लेशियर खत्म हो गए, मतलब आप समझ रहे हो ना कि कौन से कंट्री में जो आइस कैप्स हुआ करते थे, जो ग्लेशियर्स हुआ करते थे, वो खत्म हो गए। तो बेटा यहाँ पे याद रखना वेनेजुला, वेनेजुला जो आपके साउथ अमेरिका में लोकेटेड है, लेक मराकाइबो जो वेनेजुला की सबसे बड़ी लेक है, ठीक है, यहाँ पे वो वेनेजुला में आपका जो ग्लेशियर्स हैं वो ख़त्म हो गए हैं। मतलब वहाँ पे आइस वगैरह है माउंटेन्स पे थोड़ी बहुत, लेकिन वो ग्लेशियर्स की डेफिनेशन में नहीं आती है। तो याद रखना ये आपके ग्लेशियर्स कौन से कंट्री में ख़त्म हुए हैं, वेनेजुला। आप देख सकते हो बेटा आपके ग्लोबल वार्मिंग की वजह से कितने बड़े-बड़े इश्यूज जो हैं वो आपके शुरू हो रहे हैं, है ना। तो Venezuela's last standing glacier in the Andes has shrunk at the size that is no longer qualified it as a glacier. तो समझ रहे हो, बहुत बड़े इश्यूज हैं बेटा ये। चलो अब इंडिया का है ना चाबहार पोर्ट। चाबहार पोर्ट जो है वो आपका बोल रहा है कि कौन से कंट्री में लोकेटेड है चाबहार पोर्ट। यहाँ पे पाकिस्तान में एक पोर्ट है ग्वादर पोर्ट। पाकिस्तान ग्वादर पोर्ट को डेवलप कर रहा है, सपोर्ट मिल रहा है चाइना वगैरह का। इस वजह से उस ग्वादर पोर्ट को काउंटर करने के लिए इंडिया जो अपना पोर्ट डेवलप कर रहा है, इंडिया ईरान में एक पोर्ट डेवलप कर रहा है जो क्या है आपका चाबहार पोर्ट। इस पोर्ट के थ्रू इंडिया जो है वो अफगानिस्तान और आपका यूरोप की तरफ कनेक्ट करने की कोशिश करेगा। तो बेटा हम लोग यहाँ पे याद रखेंगे कि चाबहार पोर्ट जो है वो कौन से कंट्री में सिचुएटेड है, ईरान। बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ग्वादर पोर्ट को इंडिया काउंटर करने की कोशिश कर रहा है जो चाइना में पोर्ट है। दूसरी चीज़ हमें यूरोप कनेक्ट करना है तो जो हम एक पोर्ट यूज़ कर रहे हैं वो आपका चाबहार पोर्ट है। तीसरी चीज़ चाबहार पोर्ट जो है, या फिर ईरान में बोलो, ईरान अभी इसराइल के साथ वॉर में है, तो यहाँ इस वजह से भी आपका ये जो है वो इम्पॉर्टेंट है। अगर आपसे बोले कि चाबहार पोर्ट जो है वो कौन से वाटर बॉडी में है, तो यहाँ पे याद रखनी है गल्फ ऑफ पर्शिया जो है ना, Gulf of Persia, Gulf of Oman वाला जो है, तो ये गल्फ ऑफ पर्शिया में आपका लोकेटेड है चाबहार पोर्ट। कंट्री लगेगा आपका ईरान। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है, है ना, ये आपके एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, तो इसे आप हंड्रेड परसेंट याद रखना। अच्छा देखो, ऐसे ही एक और पोर्ट है, है ना, सितवे पोर्ट। ये सितवे पोर्ट भी आपसे बोल रहा है कि भाई ये सितवे पोर्ट क्यों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बेटा इंडिया में, इंडिया ने एक आपका नॉर्थ ईस्ट को कनेक्ट करने के लिए एक स्कीम शुरू किया था आपका कलादान प्रोजेक्ट। कलादान प्रोजेक्ट में क्या था कि हम म्यांमार में, है ना, म्यांमार जो है ना आपका ये ऑप्शन सी, हम म्यांमार में आपके पोर्ट्स को डेवलप करेंगे और वो पोर्ट, पोर्ट कौन सा होगा, सितवे पोर्ट। सितवे पोर्ट के थ्रू हम जो आपका नॉर्थ ईस्ट वाला पोर्शन है उससे हम कनेक्ट करेंगे। ऐसा हम करने की क्यों कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि हमने देखा कि हमारा जो चिकन नेक है, जिसे हम सिलीगुड़ी कॉरिडोर बोलते हैं, जो वेस्ट बंगाल का एरिया है, दार्जिलिंग के आसपास, सिलीगुड़ी के आसपास का जो एरिया है, तो आपका काफ़ी पतला सा स्ट्रेच हो जाता है, उसके आसपास सिक्किम में, डोकलाम में, भूटान के पास जो चाइना है उसके कई सारे एक्टिविटीज़ आपको दिख रहे हैं। और चाइना का प्लान ये है कि इंडिया का जो नॉर्थ ईस्ट वाला पोर्शन है उसे इंडिया से अलग कर दिया जाए, है ना। तो इंडिया के नॉर्थ ईस्ट को हम कनेक्ट रख पाए इंडिया से, इस वजह से इंडिया जो है वो आपका सितवे पोर्ट को डेवलप कर रही है। कहाँ पे? म्यांमार में डेवलप कर रही है। तो हमें याद रहेगा सितवे पोर्ट किससे रिलेटेड है, म्यांमार। कौन से कंट्री में है? म्यांमार में है। या आपसे पूछा जाए कि सितवे पोर्ट से रिलेटेड जो प्रोजेक्ट है वो कौन सा प्रोजेक्ट है आपका, कलादान प्रोजेक्ट, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है वो where is the headquarter of tea board of India. अभी रिसेंटली बेटा क्या हुआ है, वेस्ट बंगाल की तरफ जो दार्जिलिंग है वेस्ट बंगाल में है, आसाम जो है जहाँ पे इंडिया में टी प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा होता है, वहाँ पे जो आपका टी प्रोडक्शन है वो आपका काफ़ी रिड्यूस कर गया है। ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट के करीब जो है टी प्रोडक्शन जो है वो रिड्यूस हो गया है, कम हो गया है। इस वजह से यह आपका जो टी बोर्ड ऑफ इंडिया है वो आपका डिस्कशन में आया है, है ना। तो आपसे बोल रहा है कि टी बोर्ड ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो हम लोग यहाँ पे याद रखेंगे टी बोर्ड ऑफ इंडिया का जो हेडक्वार्टर सिचुएटेड है वो सिचुएटेड है आपका कैलकाटा में, ठीक है। Tea board of India establish कब हुआ आपका, 1954 में। क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है? सर ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, स्टेटरी बॉडी है। सर स्टेटरी बॉडी क्या होते हैं? वो बॉडी जो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं होते, वो बॉडी जो पार्लियामेंट कोई एक्ट पास करता है उस एक्ट के थ्रू आपके स्टैब्लिश होते हैं। ये बॉडी किसके अंडर आता है? तो अंडर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स आता है। सर ये स्टेटरी बॉडी है तो इसके लिए एक्ट पास हुआ होगा, है ना, तो tea board of India act pass हुआ होगा। तो सर ये एक्ट कब पास हुआ? ये एक्ट पास हुआ आपका 1953 में। 1953 में ये एक्ट पास हुआ और 1954 में ये बोर्ड जो है वो स्टैब्लिश हुआ और उसका हेडक्वार्टर कहाँ है बेटा? कैलकाटा में सिचुएटेड है, ठीक है। चलिए अगला हम क्वेश्चन देखते हैं, eagle nest wild life sanctuary, है ना। ये eagle nest wild life sanctuary जो है वो कहाँ पर सिचुएटेड है? बहुत इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। आपने जो रेड पांडा का नाम सुना होगा, एंडेंजर्ड स्पीशी है, है ना, आईयूसीएन की एंडेंजर्ड लिस्ट में आता है। इंडिया का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसके शेड्यूल वन में आता है। तो आपका जो रेड पांडा है ना, रेड पांडा, तो रेड पांडा जो है, ये रेड पांडा रिसेंटली आपका जो दिखा है वो दिखा है अरुणाचल प्रदेश के Eagle nest wild life sanctuary में, है ना। तो हम लोग यहाँ पे याद रखेंगे कि eagle nest wild life sanctuary कहाँ आपका है, वो अरुणाचल प्रदेश में सिचुएटेड है। क्यों न्यूज में आई? रेड पांडा की वजह से। रेड पांडा जो है उसका आईयूसीएन में स्टेटस क्या है? सर आईयूसीएन में वो एंडेंजर्ड स्पीशी है। आपके वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो इंडिया का है 1972 का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसमें उसका स्टेटस क्या है? तो सर वो उसके शेड्यूल वन में आता है। ठीक है, इतना इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन बेटा देखते हैं। आपका एक इंस्टीट्यूट है जो आपका टैग करता है या आपका ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन देता है, है ना। यूरोप का एक इंस्टीट्यूट है जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन देता है। तो यहाँ पे आपका बोल रहा है कि आपका इंडिया में कितने बीचेस को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला है। तो बेटा हम लोग यहाँ पे याद रखेंगे इंडिया में 12 बीचेस ऐसे हैं जिसे ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला है। लास्ट जो बीच है आपके मिनिकॉय की तरफ है आपका बीच लक्षद्वीप में, या खदमत बीच जो है वो आपका लक्षद्वीप में ही है। उनको भी थुंडी बीच है, थुंडी बीच मिनिकॉय में है, खदमत बीच है वो भी आपका मिनिकॉय में, कैनौर ग्रुप ऑफ आइलैंड्स में आपका सिचुएटेड है। उन दोनों ही आपके जो आइलैंड हैं वहाँ पे जो बीचेस हैं उन बीचेस को आपका जो है ब्लू ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला है। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट सर होता क्या है? सर ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट वो होता है जहां पे हम बीचेस को इको फ्रेंडली डिक्लेयर करते हैं। हम लोग बोलते हैं कि ये बीचेस जो है वो क्लीन बीच हैं, इको फ्रेंडली बीच हैं, है ना, और आपके नेचर के अकॉर्डिंग जो है वो आपके बहुत साफ सुथरे और अच्छे बीचेस हैं। ठीक है, तो आपके इंडिया में ट्वेल्व बीचेस हैं जिन्हें ये आपका सर्टिफिकेट जो है वो मिला है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, काटसा। तो बेटा आपसे वो पूछ रहा है कि काटसा जो है ना, काटसा का फुल फॉर्म क्या है? तो बेटा काटसा यहाँ पे याद रखना, अमेरिका ने, यूएसए जो है ना, USA United States of America, इसने एक बिल पास किया 2017 में। 2017 में इन्होंने बिल पास किया कि जितने भी आपके कंट्रीज हैं जो अमेरिका के अगेंस्ट में कुछ चीज़ें करते हैं, उन कंट्रीज को हम क्या करेंगे, उस पर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाएंगे, है ना। हम उन पर कुछ बाउंडेशन लगाएंगे, सैंक्शंस लगाएंगे और सैंक्शंस के थ्रू उन कंट्रीज को हम जो है वो कंट्रोल करेंगे। अब देखो यहाँ पे रशिया का यूक्रेन से वॉर चल रहा है, तो यहाँ पे अमेरिका ने क्या किया, वो कंट्रीज जो रशिया से ट्रेड कर रहे थे उन पे सैंक्शंस लगा दिए। इंडिया पे भी सैंक्शन लगाने की कोशिश करी, बट बाद में इंडिया को जो है वो इससे बाहर कर दिया गया था, मतलब इंडिया पे सैंक्शंस जो है वो नहीं लगाए गए थे। अभी ईरान और इसराइल का वॉर चल रहा है, तो वहाँ पे जो कंट्री आपका ईरान से ट्रेड कर रहा है उस पर सैंक्शंस लगाने की बात है। तो अभी अमेरिका ने यहाँ पे चेतावनी दी है, वार्निंग दिया है इंडिया को कि हम आप पे जो काटसा के थ्रू सैंक्शंस लगा सकते हैं। इस वजह से ये काटसा एक्ट जो है वो आपका डिस्कशन में या न्यूज में आया है। तो बेटा काटसा एक्ट क्या है? काटसा एक्ट है काउंटरिंग अमेरिकाज एडवर्सरीज। एडवर्सरीज मतलब जो अमेरिका के अगेंस्ट में होंगे, थ्रू सैंक्शन एक्ट, है ना। तो सैंक्शंस लगा के आप अमेरिका की जो एडवर्सरीज हैं उनको आप काउंटर करोगे, उन्हें कंट्रोल करने की कोशिश करोगे। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन ए जो है उसका सही आंसर होगा। ठीक है, अगला question, counter terrorism exercise Tashkent, Tashkent counter terrorism exercise है, ये अभी हेल्ड हुई है, कहाँ पर हुई है? कैलकाटा में या कोलकाता में ये आपका हेल्ड हुई है, है ना। तो ये आपका रिसेंटली हेल्ड, हायर्ड नहीं है, ये रिसेंटली हेल्ड है, ठीक है। तो ये आपका जो हेल्ड हुई है कलकत्ता में, ये किस किस कंट्री के बीच हुआ है? तो बेटा यहाँ देखेंगे ये इंडिया और यूएसए के बीच में ये एक्सरसाइज रिसेंटली हुई है, है ना। कौन सी एक्सरसाइज? ताशकंद, है ना, वो सॉरी तरकश एक्सरसाइज। तरकश एक्सरसाइज कहाँ हेल्ड हुई आपका रिसेंटली? कलकत्ता में हुई। कौन सा एडिशन था ये? ये तरकश का सेवेंथ एडिशन था, ठीक है। काउंटर टेररिज्म एक्सरसाइज है, इंडिया और यूएसए के बीच में ये आपका जो है वो कंडक्ट की जाती है, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग बेटा यहीं तक रखते हैं। बाकी आप TOPPERS COS ACADEMY के जो चैनल हैं, ये आपका TOPPERS COS ACADEMY का मेन चैनल है, यहाँ पे आपको सारे ही क्लासेस से रिलेटेड कंटेंट मिल जाएगा। CUET के लिए डेडिकेटेड चैनल है, हमारे टेलीग्राम ग्रुप है, या आप हमें इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, या आप हमारे ऐप को डाउनलोड करके हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी आपको कोई क्वेरी है, कोई आपको कोर्स खरीदना है, कोई कोर्स परचेज करना है ऑनलाइन ऑफलाइन, तो ये आपको नंबर दे रखा है, इस नंबर पे कॉल करके भी आप चीज़ें जो है वो पता कर सकते हैं। या फिर मैं आपको बोलूँगा कि आप हमारे ऑफलाइन सेंटर को विजिट करें और वहाँ से आप जो भी चीज़ें पता करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। बेटा ठीक है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।